Hello everyone, welcome back to our channel Billion Education, where we aim to reach and teach billion population. So guys, आपका स्वागत है हमारे चैनल पे। सो, हम लोग आज कंटिन्यू करेंगे हमारे इलेवेंथ की Sociology से चैप्टर नंबर टू, जहां पे हम लोग कंट्रीब्यूशन देख रहे हैं एक सब्जेक्ट को बनाने में कितने लोगों का था। तो उनमें सबसे पहला नाम जो आता है वो है हमारे एक ही ऑगस्ट कोम्टे। दूसरा था हमने जो पढ़ा वो था दुर्खिम। आज जो थर्ड पढ़ रहे हैं वो है कार्ल मार्क्स। कार्ल मार्क्स बहुत खतरनाक इंसान जिनका इम्पैक्ट पास्ट में भी था, आज है और फ्यूचर तक रहेगा। ऑगस्ट कोम्टे का नाम आप लोग भले ना जानते हो, दुर्खिम का नाम आप लोग भले ना जानते हो, लेकिन आप लोग कार्ल मार्क्स का नाम कहीं ना कहीं किसी ना किसी पल पे जरूर सुनोगे। तो वही कार्ल मार्क्स हैं। ये बहुत धुरंधर राइटर थे, जब लिखते थे तो लगता है आग निकल रहे हैं अपने राइटिंग से। अ जर्मन स्कॉलर, तो ये जर्मनी के थे, लेकिन ये लिखते थे वर्ल्ड वाइड इवेंट पे, वर्ल्ड वाइड इवेंट पे। सो बुराई करते थे ब्रिटेन की क्योंकि ये कॉलोनिस्ट था, और सपोर्ट करते थे इंडिया को, और जो पेपर में लिखते थे वो था वॉशिंगटन पोस्ट में। सो, कितने मल्टीनेशनल थे ये, जर्मनी के थे, जो बुराई करते थे वो ब्रिटेन में रह के, ब्रिटेन मतलब ब्रिटेन में आना जाना होता था और इंडिया के सपोर्ट में, लेकिन वॉशिंगटन पोस्ट जो पेपर था यूएसए का। फिलोसोफर, स्कॉलर, इकोनॉमिस्ट, जी हाँ इकोनॉमिस्ट भी हैं ये, historian, political thinker, social scientist, journalist, lawyer and a great revolutionary. Karl Marx is also known as the architect of communism. जी हाँ, व्हाट इज कम्युनिज्म? जहाँ पे जो सारी चीज़ें हैं वो बराबर बटनी चाहिए सब में। समझिए कोई सौ रुपया कमा रहा है, कोई दस रुपया, सो इनमें बराबरी लाने के लिए इसको पैंतालीस रुपये इसे देने पड़ेंगे, और ये हो जाएगा पचपन और ये हो जाएगा पचपन। जी हाँ पचपन ना तो आपका बचपन। अब होते जाइए होशियार क्योंकि आप लोग को आगे बढ़ना है। सो ये कम्युनिज्म के जो पूरी आइडिया थी उसको आगे बढ़ाने वाले और लाने वाले खुद कार्ल मार्क्स थे। इनइक्वालिटी, इसी से रिलेटेड इनइक्वालिटी की जो बातें करते हैं वो ही बात को आगे बढ़ाने वाले थे कार्ल मार्क्स। वो बोलते थे वर्ल्ड में इक्वालिटी आनी चाहिए। कैपिटलिज्म, जो कैपिटलिस्ट इकोनॉमी है उसके जो अपोजिशन में थे, कैपिटलिस्ट मतलब आप जितना पैसा कमा सकते हैं कमाते जाइए, वहीं पे गरीब ना कमा पाए आप भले कमाते जाइए, तो वो बोले कि खाई बढ़ जाएगी गरीब और अमीर के बीच में, और ये खाई को इनइक्वालिटी बोलते हैं गाइस, इनइक्वालिटी, पैसे की इनइक्वालिटी। और यही खाई बोलते हैं कि बहुत बड़ी है, जहां हम लोग जैसे जैसे कि बाबा साहेब आम्बेडकर हमारे बहुत विध्वंसक विचारक थे, उसी तरह से कार्ल मार्क्स भी बहुत ज़्यादा दिमाग से लिखने वाले और बहुत डिटेल में लिखने वाले वन ऑफ द राइटर थे।
ठीक है। His thought are very powerful, देखिए, and influential all over the world. समझ रहे हैं आप लोग, समझ रहे हैं, समझ रहे हैं। चलिए अब capitalist is an economic system based on private property, private ownership of the resources and means of production, wage, labor and competitive markets driven by profit. So देखिए ये सब प्रॉफिट मतलब देख रहे हैं, आप लोग अगर केमिस्ट ये इकोनॉमिक्स नहीं सुन रहे तो हमारी इकोनॉमिक्स को भी देखते जाइए। जैसे कि सुनिए, आप यहाँ पे लैंड होता है, लेबर होता है, कैपिटल होता है, एंटरप्रेन्योरशिप होता है। सो लैंड में मतलब जिसने अपना जमीन मिला तो उसको क्या मिलेगा? जी हाँ, सो रेंट मिलेगा किसी कारखाने खोलने के लिए। लेबर को क्या मिलेगा? वेज मिलेगा, उसे पगार। कैपिटल वाले को क्या मिलेगा? इंटरेस्ट मिलेगा, जिसने पैसा लगाया बिजनेस में। और जो एंटर जिसने पूरा दिमाग लगाया एक्चुअली बिजनेस, उसे प्रॉफिट मिलेगा। तो ये जो सारी थियरी है इनकी, बोलते हैं कैपिटलिस्ट इकोनॉमी इसी चीज़ को ज़्यादा फेवर करती है। कोई एंटरप्रेन्योर है या कोई कैपिटलिस्ट जिसका पास पैसा है, इन्हीं दो लोग को बहुत पैसा मिलेगा। बाकी जो लैंड दे रहा है, जिसने ज़मीन दी, किसान हो या कोई घर वाला हो और जिसने काम किया, उनको ज़्यादा नहीं, क्योंकि पूरी की पूरी थियरी किस पे चल रही है? प्रॉफिट पे, भाई और बहनों, प्रॉफिट पे। तो वो इसके अगेंस्ट है। यूएसए कैपिटलिस्ट इकोनॉमी है, मतलब क्या, आप जितना पैसा कमा सकते हैं कमाते जाइए, ये आपका अधिकार है, आपसे कोई छीन नहीं सकता, ठीक है। अब यहाँ पे इतना भी देगा तो क्या होगा, पब्लिक बोलेगी बुमा बुम कर देगी कि भैया इतना कैसे पैसा ले रहा, जमीन सब में आप लोग मान लो इक्वालिटी का अधिकार का मतलब जितने भी रिसोर्सेज हैं, समझिए मेरे पास सौ सामान है, ये रिसोर्स कोई भी मिनरल ले सकते हो, कोई भी गोल्ड या कोई भी चीज़, और हम लोग बीस लोग हैं तो हम सबको पाँच पाँच बराबर बटेगा। लेकिन यूएसए में क्या हो रहा है, बीस में से उन्नीस नहीं कमा पा रहे, उन्नीस लोग को सिर्फ उन्नीस मिल रहा है और एक इक्यासी लेके जा रहा है, एटी वन लेके पार्ट चला जा रहा है, ओनली वन पर्सन। सो ये इनइक्वालिटी होगी, नाइनटीन के पास जस्ट नाइनटीन है। सो ये करने के लिए गवर्नमेंट क्या लेके एक सिस्टम बहुत चालाकी वाला कि हम टैक्स मारेंगे इसके ऊपर, इसके ऊपर टैक्स मारेंगे। अरे टैक्स मार के भी तुम कितना ज़्यादा ज़्यादा लोगे, दस रुपया लोगे, बारह रुपया, बहुत ज़्यादा दिल खुश किया, चलो इसकी आधी भी ले लो, फोर्टी ले लो, फिर भी तो उन्नीस में प्लस फोर्टी, फोर्टी ऐड कर दो, कितना हो जाएगा, फिफ्टी नाइन। तो नाइनटीन लोग में अभी भी फिफ्टी नाइन ही बटा, एक अकेले के पास अभी भी आपने कितना फोर्टी, फोर्टी वन बचा है। सो टैक्स अच्छा सिस्टम भी नहीं है अगर आप कैपिटलिस्ट सोसाइटी में हैं। ये बात आपको समझाने में अगर आप लोग अच्छे से समझ चुके हैं तो जरूर लाइक दबाना गाइस। इसी में पूरा सिस्टम इवॉल्व है, इसलिए कम्युनिज्म आया। कम्युनिज्म बोलता है भैया तुम कितना भी नहीं कमा सकते।
और कमाओगे तो सीधा बढ़ जाएगा। कम्युनिज्म क्या बोला, तुम सीधा ज्यादा कमाने की सोचोगे तो पूरा बढ़ जाएगा। अब आप लोग बोलेगा ऐसे तो कोई काम नहीं करेगा, एक आदमी मेहनती है और सौ रुपया कमा रहा है मेहनत से और दूसरा घर बैठ के खा रहा है। हाँ, तो यही कम्युनिज्म की सबसे बड़ी बुराई है कि अगर भैया अगर सब लोग बराबर बटेगा तो कोई भी काम नहीं करना चाहेगा। तो सब लोग बोलेंगे भैया जब मैं काम करता हूँ बटता सब मैं मैं अपने अकेले की किडनी लीवर खराब कर रहा हूँ मेहनत कर करके, और वो दारू पी पी के खराब कर रहा है, तो इसमें तो नुकसान है। और कोई तो मस्त घर में बैठ के मजे के बोले फलाने गए लाएंगे ना पैसा बरोबर से, तो ऐसे तो अच्छा नहीं। तो दोनों चीज खराब है, कैपिटलिस्ट भी कम्युनिस्ट भी। तो सबसे अच्छी कौन सी हुई? सोशलिस्ट। सो आप समझ चुके हो आप लोग हमारे ऑडियंस, कम्युनिस्ट और कैपिटलिस्ट के बीच में जो सबसे अच्छा रहता है वो होता है सोशलिस्ट। ठीक है, चलिए चलते हैं हम लोग आगे। The theory of class conflict. What is class conflict? अमीर गरीब। अमीर मतलब जिनके पास पैसा है, गरीब जिनके पास पैसा हैव नॉट. तो हैव एक क्लास है, क्लास मतलब कुछ ग्रुप, और हैव नॉट एक क्लास है। तो ये दोनों में हमेशा लड़ाई चालू रहेगी। या दसवीं में पढ़े थे कि नहीं, मेरे टेंथ की वीडियो बहुत पॉपुलर जा रही है, उसको प्लीज जाके देखिए। हमारे लिए ज़्यादा भी मैटर नहीं, जैसे हज़ार के ऊपर पहुंच गए तो हमारे लिए पॉपुलर हो जाता है वो। तो चलिए, सो हैव और हैव नॉट के बीच में आ, लड़ाई है। हैव मतलब जो अमीर लोग हैं वो अपना पैसा नीचे देना नहीं चाहेंगे भाई और बहनों। वहीं पे हैव नॉट चाहेंगे कि ये पूरा पैसा इनसे छीन लें। तो ये दो लोग हमेशा, दो लोग नहीं एक्चुअली दो क्लास हमेशा लड़ाई करते रहेंगे। इसी को बोलते हैं क्लास कॉन्फ्लिक्ट। भले बम फूटे चाहे न फूटे, चाहे कोरोना फैले चाहे न फैले, क्लास का कॉन्फ्लिक्ट जरूर रहने वाला है। Is this central to Marxian thought. तो मार्क्सियन मतलब कहां से है? मार्क्स से है, कार्ल मार्क्स से है वर्ड मार्क्सियन। तो बोलते हैं जो भी कार्ल मार्क्स को सोचने वाले और कार्ल मार्क्स को बोलने वाले लोग हैं, उनके दिमाग में हमेशा यही बात रहे कि भैया जो सोसाइटी है वो अनइक्वल है। और हमारे इंडिया जैसे कंट्री में आ जाए तो एकदम वाट लगी पड़ी है। कैसे वाट भैया? हमारे इधर कास्ट है बहुत ज्यादा, कास्ट में तो एकदम दबा के रखा है। कास्ट तो क्लास का पप्पा है, उसकी मम्मी है, उसका भगवान है, इतना बड़ा कास्ट है हमारा। तो क्लास छोटी मोटी चीज है, लेकिन हम बात कर रहे हैं क्लास की। तो क्लास कॉन्फ्लिक्ट समझ चुके हो, एक एक वर्ड की मीनिंग बताएंगे आपको Billion Education, ताकि बिलियन लोगों तक ये बात भी पहुंचा पाओ। In this communist manifesto Marx has said that every stage in history there is war between the classes. वो पूरी हिस्ट्री पढ़े, बोले हमेशा लड़ाई है अमीर राजा और गरीब राजा के बीच में। ये अलग अमीर राजा हुआ, गरीब राजा, गरीब राजा मतलब थोड़ा पैसे में कम, ये दोनों लड़ेंगे। बड़ा वाला राजा इसका भी राजपाट लेना चाहेगा, सेम ऊपर की जैसे अमीर और अमीर होना चाहेगा।
यही है। तो समझिए इसके बाद एटम बम है, इसके पास मशीन गन्स है, ठीक है, इसके पास हेलीकॉप्टर फाइटर, और ये बेचारा भाले से मार रहा है अभी भी, जो गरीब राजा है वो भाले से मारता है। अमीर वाला इसके राज को ले लिया कि नहीं, और इसके राज को लेके फिर अमीर हो जाएगा। और तो यही कहना था कार्ल मार्क्स का कि अमीर और अमीर, गरीब और गरीब होता जाएगा। भाइयों बहनों, मैं तो इस बात को अपने जी में बसा लो। Sorry for my poor acting, रब कर रहा था तो सोचा कुछ दे दूं आप लोग को। तो कार्ल मार्क्स जी हैं, इनकी थियरी, इनकी थियरी सब जगह चलती है। चलिए, between the classes there is antagonism. Antagonism मतलब एक दूसरे को लेके ऐसे देखते हैं रास्ते में, ए, क्या देख रही है, क्या देख रहा है तू, एंटागोनिज्म तो बदले की भावना। And hatred between the two classes, for example capitalist and workers. Capitalist मतलब क्या, यहाँ पे जो वर्कर के समझिए ये कोई कंपनी है, कंपनी में वर्कर है, आ, ये मालिक है, इसको प्रॉफिट समझे सौ रुपया मिल रहा था और वर्कर उसने सौ काम पे रखे थे। साइंस का इन्वेंशन हुआ, इसने देखा कि सौ वर्कर का पगार बहुत ज़्यादा, मशीन कम लग रही है, मशीन सस्ते में काम करेगी, मैं अपना प्रॉफिट दो सौ कर लेता हूँ और इसमें से आधा कर लेता हूँ पचास, तो पचास लोग को मैनेज करना भी ईजी रहेगा, ज़्यादा मगजमारी नहीं, लेबर यूनियन का टेंशन नहीं रहेगा। समझ रहे हैं मेरी भावनाओं को। सो दोस्तों, अब मैं आता हूँ अपने मुंबई के टोन में। सो ये लोग का बोलना क्या था कि ये पचास लोग को ही करना इजी रहेगा, लेकिन मेरा प्रॉफिट भी तो सेम टाइम पे बढ़ रहा है, और उसके बाद मेरी जान पहचान और लोगों, क्योंकि मेरा माल बहुत बिकने वाला है, क्योंकि मशीन आ गई ना, अभी मशीन मैं आदमी से ज़्यादा काम करती है। तो इस तरह से ये आदमी और अमीर होगा और ये बेचारा पचास लोग अपने घर पे जाके बैठ जाएंगे और फिर से वही दारू मारपीट गाली सुन के वापस से कुछ करने जाएंगे, यही काम चलता है। So according to uh, Marx, it is the economic factor that forms the basis of the class. So according to economic, ये क्या ले रहे थे, ये, ये ना इकोनॉमिक्स को ज़्यादा मानते हैं, जैसे कि पैसे के इनइक्वालिटी को, इनइक्वालिटी बहुत होती है, जैसे हमारे इंडिया में मेन वुमेन की, पूरे वर्ल्ड में मेन वुमेन की इनइक्वालिटी है, अब मेन डोमिनेटिंग रहते हैं, फीमेल को नहीं डोमिनेटिंग होने दे रहे। फिर उससे ऐसे और आगे जाओगे तो देखोगे कि आ, हमारे इधर कास्ट का आ, वो है, ऐसे ही देखोगे तो और भी है, आ, जो बच्चों में हम लोग के एजुकेशन का सिस्टम का है कि तुम अगर मैथ्स में आउट ऑफ आउट ला रहे हो तो तुम बहुत होशियार हो, और जो बच्चा ड्राइंग करता है सो वो अच्छा नहीं है, तो वो इनइक्वालिटी इंडिया में ऑलरेडी चालू है। तो ऐसे बहुत लेवल पे इनइक्वालिटी ऑलरेडी रहती है। और आगे जाएंगे तो आप देखोगे कि जो ओल्ड एज है उनको ज़्यादा केयर मिलती नहीं है, वहीं पे यंग लोग को, क्योंकि वो कमाने वाले हैं तो गवर्नमेंट भी ज़्यादा ध्यान देती है, सब लोग वो लोग के ऊपर कॉन्सेंट्रेशन बहुत ज़्यादा करते हैं। So in the In his philosophy, he has given highest importance to class stratification.
तो वो पूरा क्लास के अराउंड है। तुमको जो पूरी स्टोरी बताया ना, तो ये चैप्टर भी पढ़ने में एकदम मस्का लगेगा। He has interpreted history in the light of class struggle. वो क्या देखते हैं, बोलते हैं देखो दुनिया का बोलते हैं अपना अपना चश्मा रहता है, तुम हिस्ट्री को कैसा देख रहे हो वैसा तुम पे डिपेंड करता है। तो उनका कहना क्या था कि अगर आ, ये हम लोग देखें ना कि जब अमीर गरीबी ज़्यादा हो रही है ना तभी लड़ाई ज़्यादा हो रही है। अच्छा आप लोग एक क्वेश्चन पूछूं क्या, आंसर देना, आपको क्या लगता है यूएसए ज़्यादा, यूएसए में ज़्यादा इनइक्वालिटी है और अपने इंडिया में ज़्यादा इनइक्वालिटी है, किधर ज़्यादा इनइक्वालिटी है? ध्यान से, इनइक्वालिटी मीन्स गरीब और अमीर के बीच का डिफरेंस किधर ज़्यादा है। गिनी कोएफिशिएंट उसके लिए यूज़ करना, ये एक नंबर है जो बता देता है कि अमीरी गरीबी में कितने का फ़र्क है। देखना, कैलकुलेट करना, तुमको कैलकुलेट नहीं करना, तुमको सिर्फ सर्च करना है। Class in, class in society simply means economic class, वो ध्यान रखने का। जब भी तुम लोग को, जब एग्जामिनर पूछे एमपीएससी एग्जाम, यूपीएससी एग्जाम और अपने स्टेट बोर्ड एग्जाम में, तो इनका इकोनॉमिक क्लास, ये लोग क्या है, ये लोग इधर जाति वीति है नहीं, तो ये लोग जब भी बोलेंगे क्लास ना, इनका अमीर गरीब वाला क्लास रहता है। अपने इधर बहुत अलग इशू है, अपन बहुत कॉम्प्लेक्स है, which is based on the progress of production, distribution of economic growth in the society. So देखो, अगर यही कमाने वाला इंसान ऊपर जा रहा है, लेकिन ये क्या करता है, पैसा नीचे भी देते जाता है, ठीक है, देते भी जाता है। इधर गरीब लोग, ये गरीब लोग, ये पैसा पाइल अप कर रहा है, तो ये क्या कर रहा है, तो अच्छा रहता है ना, सोसाइटी अच्छी रहेगी। तो गवर्नमेंट टैक्स में ज़्यादा नहीं मार पाती, ये लोग टैक्स बचा लेते, सी ए वी जॉब पे लगाए रहते ना। नेक्स्ट क्या करना होता है, देखो अब आपको समझ में आ रहा है, जेफ बेजोस, जेफ बेजोस हो गया या बिल गेट्स हो गया, या ये लोग जो है, ये लोग डोनेशंस क्यों करते हैं, या जो बोलते हैं ना फिलान्थ्रोपिक एक्टिविटी क्यों करते हैं, क्यों सोसाइटी में अब जब भी ये लोग कुछ करते हैं तो सबको आ, दिखा के करते हैं। जैसे कि अगर आप देखोगे ना इनको कि कहीं किसी हैंडीकैप को कुछ सर्विसेज दे रहे हैं, फिर इसी तरह से कहीं पे अगर फूड दे रहे हैं, तो ये लोग सबको दुनिया को दिखा के करते हैं। एनजीओ की जो एक्टिविटी इनकी रहती है पूरे वर्ल्ड को बताएंगे। हमारे में क्या बोलते हैं, अभी यही फिलोसफी ना इंडिया में बहुत बड़े बड़े मैंने देखा है, आ, मैं भी कुछ लोग को देखता हूँ सुनता हूँ, तो जो हमारे यूट्यूब पे ब्लॉगर्स और ये सब क्या बोलते हैं कि हमको दिखाना चाहिए, अगर हम लोग कर रहे हैं तो दिखाने में क्या गलती है। डूड गाइज ये ध्यान रखो, इंडिया फिलोसफी ये इसमें नहीं बिलीव रखती। दान, हैप्पीनेस और अपनी दुख जो अपने घर की दिया, ये सब दिक्कत है ना, अपने को हाइड करके रखनी चाहिए। इंडियन फिलोसफी ये कहती है, क्योंकि तुम जितना खोल के दिखाओगे तुम खा, खाली फुकट के मगजमारी झेल रहे हो।
सो दान कभी भी कभी भी कभी भी करना होता है ना, ओपनली बताना नहीं होता है कि मैंने किया है। सो ये दुनिया का जो थॉट है, और वो लोग जो बता रही है सब सारी चीज़ें ना, आ, कोई हेट नहीं, किसी को नहीं। बहुत लोग ऐसा करते हैं कि देखो मैंने ऐसा किया, आप नाम लोगे तो आपके दिमाग में कितने सारे हैं, क्योंकि वो लोग इन्फ्लुएंस कर रहे हैं सोसाइटी को ना, इसलिए। सो, कभी भी आप देख लो कि दान कभी भी बता के नहीं करते कि क्या दानवीर कर्ण को देख लो, कभी भी जाके बता के नहीं आते थे सबको कि मैं दान कर रहा हूँ, जिसने जो मांग दिया दे के आ गया चुप मार के। लोग पूछते तो बताते थे कि ऐसा हुआ तो मैंने दे दिया। तो दान करते हुए कभी, और हिंदू बोलते खुद को या फिलोसफी फॉलो कर रहे हैं कि, लेकिन ऐसा कभी नहीं है। So whenever you donate something to, या आप किसी को चैरिटी करते हो, आ, कभी बताना नहीं होता है। आ, बहुत सारे लोग हैं, बहुत सारे लोग वर्ल्ड में साइलेंटली करते हैं, तो इसका मतलब ये नहीं कि वो गधे हैं, ठीक है। सो मेक श्योर कि आप अपना जब भी लाइफ में आपको करियर अपॉर्चुनिटी जरूर देगी, तो आप जब भी ये सब काम करना, मेक श्योर कि आप अपनी इंटरनल पीस के लिए करें, और वो आदमी जिसको किया या औरत को जिसको आपने किया उसकी भलाई हो। जरूरी नहीं कि आपका नाम है। बहुत सारे लोग हैं इंडिया में, बहुत सारे, मैं नाम गिनाना शुरू करता हूँ कि जिन्होंने बहुत साइलेंटली बहुत अच्छा अच्छा काम किए हैं, ठीक है। तो बाबा आमटे बता के नहीं आते थे दुनिया को, फोटोग्राफर्स को लेके नहीं जाते थे कि चलो फोटो खींचने का है। जब भी मैं आ, वो पेशेंट लोग को जिनके मालूम है ना नर्व न्यूरॉन न्यूरॉन के इशू, तो ये अपने आप गिरने लगते हैं उंगलियां, बॉडी, इतना पेन होता है उसमें, वो जाके सेवा करते थे। तो बताते नहीं कभी जाके कि मैंने इतना किया, मैंने वो किया, वो किया, तो वो सेवा सेवा नहीं होता है, वो सिर्फ एक लालच का दर रहता है। चलिए, तो ये सब आजकल ना ये यूरोपियन थॉट, भले ये लोग बोल, मतलब सब लोग बोलते हैं कि इंडियन थॉट है, इंडियन थॉट रियल में बहुत अलग है, फॉलो करना बहुत टफ है, इसलिए हम लोग सब लोग सीधा किधर जा रहे हैं यूरोपियन थॉट को। ज़िंदगी पीछे छोड़ना है तो छोड़ दो किसी को, माँ बाप को पीछे छोड़ना है छोड़ देने का, ऐसा सब साइज चालू है। Karl Marx की थियरी इस पर ही है, ठीक है। अपने को देखने का ये सब चीज़ और ध्यान रखने का कि ये डिस्ट्रीब्यूशन जो है ना ये होना चाहिए। तो वो लोग क्या करते हैं, वो लोग पैसा बहुत कमा रहे हैं जेफ बेजोस और बिल गेट्स, तो ये लोग क्या पब्लिक आके ना इनके ऊपर कूद ना जाए, क्योंकि पब्लिक का नंबर बहुत ज़्यादा है, खरीदेगी ही नहीं, स्ट्राइक पे बैठ जाएगी, प्रोटेस्ट करना शुरू कर देगी। तो ये लोग क्या धीरे से करते रहे, हम लोग को पोपड़ बनाने के लिए सबको पब्लिक में चैरिटी कर रहे हैं लोग दिखाने के लिए। तुम चैरिटी क्यों कर रहे हो, प्रोडक्ट सस्ता कर दो ना सबको, दे के दे दो फट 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 फट, ठीक है। तो ये सब दिखाने के तरीके, मेक श्योर आप अवेयर रहो, हमारी ऑडियंस हो तो हम आपको सब चीज़ बताएंगे। और Sociology ऑफ नोट्स आप लोग का सेकंड चैप्टर भी थोड़ा सा बाकी, थर्ड चैप्टर भी और स्टार्ट कर दिया, तो टेंशन नहीं लेना, आपका एग्जाम से पहले आपका खत्म करता हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, till then bye bye, have a great and nice day. Sayonara, लेकिन वादे के साथ मिलूंगा दोबारा। बताना लेक्चर कैसा लगा।